Hello friends, welcome to my channel Mysterious Astrology. और आज का जो हमारा टॉपिक होगा that will be about Saturn in seventh house. जब आपके शनिदेव आपके सातवें भाव में बैठे हुए हो, चाहे आपके बर्थ चार्ट में हो, नवमसा चार्ट में हो, डी टेन में हो, डी वन में हो, किसी भी चार्ट में हो, जब seventh house में आपके शनिदेव का विराजमान होता है तो क्या होता है? दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बता रखा है अपने बिल्कुल स्टार्टिंग के टाइम में जब मैंने अपना चैनल क्रिएट किया था कि सैटर्न एक स्लो मूविंग प्लैनेट है। सैटर्न आपके कर्म के हिसाब से आपको जज करता है। सो, सैटर्न की सबसे पहले खास बात स्लो मूविंग। दूसरी सी खास बात क्या है? कर्म के अनुसार आपको अवार्ड देगा, रिवॉर्ड देगा। Karma is equal to reward या फिर पनिशमेंट। गलत कर्म है तो गलत चीज़ें होंगी, अच्छे कर्म करोगे तो अच्छा फल मिलेगा। अब मैं इसमें एक बार आपको ये समझा देता हूँ सातवां हाउस कैसा होता है। एक बार छोटा सा मैं आपको समझा देता हूँ। आपने देखा होगा कि birth chart something like that ऐसे बना होता है। So one two three four five six seven. जब सैटर्न आपका यहाँ पे बैठे हुए होते हैं क्या होता है? seventh house मैंने पहले बता रखा है, आपके स्पाउस को डिनोट करता है, आपकी मैरिज लाइफ को डिनोट करता है, आपके कितने रिलेशनशिप रहेंगे, रहेंगे भी नहीं रहेंगे, डिवोर्स होगा नहीं होगा, वो हर चीज़, वो हर चीज़ सेवन seventh house आपका देखता है दोस्तों। तो मैं सबसे पहले एक चीज़ बताता हूँ, areas affected due to Saturn, due to Saturn in the seventh house क्या क्या होता है seventh house का आपका और किस किस चीज़ से लिंक होता है। seventh house लिंक्स बताता हूँ मैं आपको किस किस चीज़ को लिंक करता है। शादी मैंने बता दी है, स्पाउस मैंने बता दी है। ये इवन समवेयर समहाउ आपकी वेल्थ भी डिनोट करेगा, आपकी एज फैक्टर भी डिनोट करेगा, आपका बिजनेस कैसा होगा, क्या प्रोफेशन होगा एक तरीके से ये कह सकते हैं, क्या आपके सपने परस्यू होंगे या नहीं होंगे, और आपके इमोशंस, इमोशंस do. तो दोस्तों जब सैटर्न आपका यहाँ पे विराजमान होता है, इसके पॉजिटिव और नेगेटिव इम्पैक्ट हर तरीके से होते हैं। तो मैं सबसे पहले पॉजिटिव इम्पैक्ट शेयर करना चाहूँगा आपके साथ। पॉजिटिव इम्पैक्ट, अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप पॉजिटिव इम्पैक्ट देख के वीडियो बंद कर दें, क्योंकि हर चीज़ का नेगेटिव आपको पता होना चाहिए। Although I could start with negative impact, पर नहीं, मैं सबसे पहले इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट बताता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया, Saturn is a slow moving planet and this principle influence the natives. They keep their action low key.
आपने देखे हैं कुछ लोग को आप कहते हो ये तो यार छुपा रुस्तम है, इसमें हिडन टैलेंट्स हैं। वो क्यों होता है? अगर सैटर्न आपका seventh house में और पॉजिटिव है तो आप हिडन टैलेंट के मालिक होंगे, हिडन टैलेंट, छुपे रुस्तम होंगे आप। लोगों को पता नहीं होगा कि आप क्या कर सकते हो क्या नहीं, कुछ पता नहीं चलेगा। आप ऐसे मूव्स कर जाओगे जैसे वो आपने ये भी देखा होगा, लोग कहते हैं कि ज़रूर इसकी, इसकी कोई गर्लफ्रेंड नहीं होगी, पर लेकिन देखते हैं बाद में पता चलता है इस इंसान की तो भाई गर्लफ्रेंड हर रोज़ बदल रही है। सो वो ऐसे लोग कौन होते हैं? वो छुपे रुस्तम ही होते हैं। पर ऐसे लोगों की खास बात ये होती है कि ऐसे लोग, लोगों पे आप कहीं ना कहीं भरोसा कर सकते हो। जिस वक्त वो आपके साथ हैं उस वक्त तक के लिए yes you can keep faith on them, you can trust them. वो लॉयल होते हैं जब तक वो आपके साथ हैं, खासकर ये चीज़ माननी पड़ेगी दोस्तों। ये मैंने खुद लाइव एग्जांपल देखे हैं। ऐसे लोग चाहे कितने ही छुपे रुस्तम हो, कितने ही कुछ भी करें, पर जब वो आपके साथ हैं उस वक्त के लिए ये आपके साथ भरोसेमंद वफादार रहते ही रहते हैं दोस्तों। ये बोलते थोड़ा कम है, less talkative, they are less talkative. इनमें मैं ये भी कहूँगा कि ये नाइंसाफ़ी नहीं देख सकते, दे कांट टॉलरेट इनजस्टिस। ये लोग इनजस्टिस नहीं देख सकते, इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा। अगर ये लोग बिजनेस करते हैं तो बहुत गेन मिलता है। अगर सैटर्न आपका यहाँ पे पॉजिटिवली प्लेस्ड है, गेन्स इन बिजनेस डेफिनेटली देखने को मिलता है। इस चीज़ को मेरी बात मानिए हंड्रेड परसेंट। इसमें मैं इवन ये कहूँगा, जो कहते हैं ना जैसा आपका कर्म वैसा ही आपका फल, वो चीज़ ऐसे लोगों पे काबू करती है। इसलिए अगर आप, इसलिए मैं कह रहा हूँ अगर सैटर्न आपका seventh house में है किसी भी चार्ट में, अच्छे काम करिए, अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा हंड्रेड परसेंट। जो कहते हैं ना जितनी मेहनत उतना फल, वही चीज़ आपके साथ होगी। तो अच्छा काम करोगे अच्छा मिलेगा, गलत काम करोगे गलत होगा। और मैं ये कहूँगा जब seventh house आपका यहाँ पे seventh house में सैटर्न हो, पॉजिटिव हो, तो ये आपको पावर देगा, विजडम देगा, नॉलेजेबल बनाएगा, नॉलेजेबल बनाएगा। इवन I will say आप में लीडर वाली क्वालिटी होंगी, लीडरशिप क्वालिटी।
एंड इवन मैं ये कहूँगा ऐसे लोगों की लव मैरिज ज़रूर होती है। लव मैरिज के चांसेस बहुत हाई होते हैं। लव मैरिज चांसेस 90% होते ही होते हैं और वो सक्सेसफुल भी होती हैं। ये मैं खास चीज़ में बताना चाहूँगा। इवन मैं ये कहूँगा the presence of Saturn also increase the spirituality. आप स्पिरिचुअल होते हो, भगवान की तरफ आपकी रुचि होती है जब seventh house आपका पॉजिटिव हो यहाँ पे। इवन मैं ये कहूँगा कि बहुत पैशनेट आपकी लव स्टोरी होती है जब seventh house में सैटर्न पॉजिटिव होता है। पैशनेट लव स्टोरी होगी आपकी। Talking about the negative impact, अगर हम नेगेटिव इम्पैक्ट की बात करें दोस्तों तो मैं ये कहूँगा कि जब आपका शनि सातवें घर में गलत बैठा होता है तो ये आपकी मैरिड लाइफ डिस्ट्रॉय कर देता है। मैरिड लाइफ डिस्ट्रॉय होती है आपकी। डिवोर्स होने की संभावनाएँ बहुत होती हैं। डिवोर्सेस जो होते हैं सैटर्न ही करवाते हैं, इस चीज़ को भी आप समझिए। जब शुक्र और सैटर्न आपके माल मैलेफिक हो, या तो शादी नहीं होती या डिवोर्स के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इवन मैं ये कहूँगा they find difficulty in getting the partner. आपको जो कहते हैं ना कुआरे रहते हैं ये ज़िंदगी भर कुछ लोग, क्यों? क्योंकि Saturn in seventh house, no chances of marriage is also there, always remember this. Even मैं ये कहूँगा the adverse impact of retrograde Saturn seventh house में ruin relationship of the native and their life partner. ऐसे लोगों की खुद की ज़िंदगी तो ख़राब होती है, पर ये अपने पार्टनर की भी लाइफ ख़राब करते हैं। Destroy their own and their life partner life, always remember this. And there may be fights between the partner as usual. Even मैं ये कहूँगा ऐसे लोग बहुत ही आलसी बनते हैं, आलसी कह दीजिए। इवन मैं ये कहूँगा ये काम चोरी भी करते हैं। एंड I will say के रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते, नो रिस्पॉन्सिबिलिटी, नो रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं ये कहूँगा। एंड मैं ये कहूँगा कि जब seventh house आपका अच्छा ना हो और उसमें सैटर्न रेट्रोग्रेड मोशन में भी हो, मैं ये कहूँगा ऐसे लोगों में इमोशंस की बहुत कमी होती है। इमोशनलेस, जल्लाद अच्छे बन सकते हैं, मैं ये कहना चाहूँगा। इवन मैं ये कहूँगा कि जब seventh house में सैटर्न आपका अच्छा ना हो, ऐसे लोगों की स्पीकिंग एबिलिटी बहुत बेकार हो जाती है। Speaking ability is worst. Loss in business भी देखने को मिल सकता है दोस्तों, अगर मेरी आप माने तो। एट द एंड मैं इसमें ये कहना चाहूँगा, जिन जिन नेटिव का सैटर्न seventh house में है वो एक अच्छी लाइफ भी बिता सकते हैं, शादीशुदा, अच्छा पैसा कमा सकते हैं, पोजीशन कमा सकते हैं, सोसाइटी में स्टेटस कमा सकते हैं। पर वहीं अगर सैटर्न seventh house में आपका मैलेफिक है तो ये सब आपको देखना पड़ सकता है दोस्तों। So guys, thank you very much for watching my video. I hope you like it. Thank you guys, thank you very much.